थोड़ा सा मैं पुराना एक बार डिस्कस कर लेता हूं। अभी हमारा फिलहाल ना सर क्या चल रहा था, क्लास के अंदर चल रहा था final account. Sir final account चल ही रहा था कि बीच में मैं इस चैप्टर को करने जा रहा हूं स्टॉप। सर वाई इस चैप्टर को क्यों स्टॉप कर रहे हो? रीजन इसका ये है क्योंकि अभी सिलेबस जो देखा है कॉलेज वालों ने क्लियरिटी नहीं करा कि फाइनल अकाउंट के अंदर फाइनल अकाउंट लेंगे या सिंगल एंट्री लेंगे, तो आपको उसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जितना पार्ट हमने कर लिया लगभग लगभग ऑलमोस्ट चैप्टर 98% फिनिश हो गया था। 98% हमारा फाइनल अकाउंट क्या हो चुका था, फिनिश हो चुका था लगभग लगभग। तो जितना पार्ट कंप्लीट हो चुका कोई दिक्कत नहीं। आज एक नया चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे, that is हमारा PPE, property plant and equipment, जो कि हमारा है AS10, और ये हमारा चैप्टर depriciation के नाम से जाना जाएगा। ये चैप्टर आज हम स्टार्ट करेंगे और अगली क्लास के अंदर इस चैप्टर को मैं आज करवा रहा हूं। डेट है आपका वेडनेसडे और फ्राइडे को ना और थर्सडे को भी हम आपकी क्लास रखेंगे। अभी मैं लास्ट में बता दूंगा क्या टाइम है, शेड्यूल चेक करके एक बार। फ्राइडे को आपकी एक क्लास लंबी होने वाली है सिक्स टू नाइन की, छह से नौ की क्लास होने वाली है, जिसके अंदर इन्वेंट्री पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा आपका फ्राइडे। तो अब मुझे फटाफट आपका सिलेबस कंप्लीट कराना है। बहुत बच्चे टेंस में है कि भैया क्या करें नहीं करें, तो अब सिलेबस जो है मुझे जल्दी जल्दी खींच के चलना है आपका। ऐसा नहीं है कि जल्दी जल्दी का मतलब ये होगा कि भैया आ, मतलब बस करा दिया हो गया बात खत्म। इसके अंदर आपको समझ में भी आना चाहिए। तो आज हम करेंगे स्टार्ट आपका property, जिसको हम नॉर्मली property plant and equipment के नाम से जाना जाता है ये चैप्टर। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कि ढूंढते हैं, तो property plant and equipment के नाम से जाना जाएगा ये चैप्टर, और दैट इज AS10, ये आएगा आपका AS10 में, AS10 के अंदर आएगा, ठीक है। अब सर मैं सीधी सी बात करूं कि जो ये चैप्टर है ना आपका, सीधी सी बात है, हमें कई चीजें ना नए तरीके से दे देते हैं तो हम उसको नई चीजों को सोच के जो चीजें हमें आता है वो भी भूल जाते हैं। मैं अगर बात करूं सर इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं, सर हम ग्यारहवीं क्लास के depriciation को पढ़ने वाले हैं, बात खत्म, सीधी एक कहानी।
इसमें क्या पढ़ने वाले हैं? ग्यारहवीं क्लास में जो आपने depriciation खत्म किया था उस depriciation को पढ़ेंगे, बस थोड़ा सा एक्स्ट्रा पार्ट आ जाएगा। यानी ये चैप्टर बहुत सिंपल रहने वाला है हमारे लिए, जो कि ज्यादा टाइम नहीं, दो से तीन दिन में ये चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। पहले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, पहले हुआ क्या करता था depriciation के लिए, पहले हुआ क्या करता था सर depriciation के लिए ना अलग से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड था, ए एस टेन सिक्स था आपका। जिनके पास पुरानी बुक होगा ना वहां पे अभी भी रेफरेंस में देखोगे ए एस सिक्स दिखेगा। तो क्या था हमारा ए एस सिक्स पुराने टाइम पे depriciation की बात करें। मैं एक बार इसको चेंज कर दूं, शायद इसमें ना कोई लैग कर रहा है। तो पुराने टाइम पे ए एस सिक्स था। अब ए एस सिक्स के अंदर सिर्फ और सिर्फ depriciation की बातें की जाती थी, और एक ना हमारा ए एस टेन था जिसके अंदर सिर्फ फिक्स एसेट्स की बात की जाती थी कि फिक्स एसेट्स को ऐसे लिखना है, फिक्स एसेट्स को वैसे लिखना है। और ए एस सिक्स में बोला जाता था depriciation एस एल एम से लगाना है, depriciation डब्ल्यू डी बी से लगाना है। तो लॉ मेकर ने क्या फील किया कि भाई ये दोनों तो आपस में कनेक्टेड ही है, depriciation और फिक्स एसेट्स आपस में कनेक्टेड है। तो बोला कि भैया ये सिक्स ना फालतू में खामा खा लोगों को पढ़ना पड़ रहा है, इसको काट दो और इसको इसकी के अंदर क्या कर दो, मर्ज कर दो। ए एस टेन का पहले नाम था फिक्स एसेट्स, ए एस टेन का पहले नाम था क्या सर, फिक्स एसेट्स। तो जब दोनों मर्ज होता है ना, कोई चीजें जब मिल जाता है ना तो उसका एक एग्जिस्टेंस खत्म हो जाता है। जैसे वोडाफोन खत्म, आइडिया खत्म, जब दोनों मिल गए तो एक नया नाम इन्वेंट हो गया वीआई के नाम से। तो अब हालांकि कुछ भी बोल लो वोडाफोन आइडिया, लेकिन नया नाम तो है ना वो। सेम ऐसे इन दोनों को जब खत्म किया गया तो property plant हो गया ए एस टेन से, एंड equipment ले लिया इसका नाम, ठीक है ना, property plant and equipment. इसमें क्या सिखाया जाता है कि depriciation कैसे चार्ज किया जाता है। तो मैं साथ के साथ बीच में डिस्कस भी करूंगा कि पुराने से नए में आने का क्या रीजन था और इसे बदलने की क्या जरूरत आ पड़ी। इसमें से आपका थ्योरेटिकल पार्ट नहीं आता, प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछा जाएगा depriciation का। तो हम आगे चलिए स्टार्ट करते हैं। सिंपल सी बात है, आप दिमाग में ये लेके मत चलिएगा कि हम एक नए चैप्टर पढ़ रहे हैं property plant and equipment. आपके लिए नया जरूर है, लेकिन अगर जिसने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा है तो वही depriciation वाली सारी बातें मैं आज बताने वाला हूं। जो एक्स्ट्रा होगा वो एनहांस मैं आगे कर दूंगा। सर सबसे पहले बोला गया depriciation की बात कि सर depriciation किस पे लगेगा, तो जवाब आया सर depriciation लगेगा हमेशा फिक्स एसेट्स पे। किस पे लगने वाला है? Fix assets. फिर दूसरा क्वेश्चन आया भाई फिक्स एसेट्स होता क्या है, फिक्स एसेट्स होता क्या है और फिक्स एसेट्स किस पे depriciation लगने वाला है। तो क्वेश्चन आया फिक्स एसेट्स दो प्रकार के होते हैं, एक होता है टेंजिबल, एक होता है इंटेंजिबल। तो सर जो टेंजिबल एसेट्स है उसकी बात करेंगे हम, इसको डिलीट करके ही कर दे क्या, शायद सिस्टम में Tangible, intangible, intangible assets के ऊपर ना क्या करना है, इसका depriciation लगाना है, क्या करना है, इसकी जिम्मेदारी दी गई है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26 को। तो सर अगर इंटेंजिबल को समेट लिया, इंटेंजिबल को जो जिम्मेदारी है वो 26 की है, तो ऐसे सिचुएशन में इसका मतलब ए एस टेन वाला जो depriciation वाला पार्ट है वो इंटेंजिबल पे तो नहीं लग सकता। यानी जिस एसेट्स को बोल दिया एक एएस ने, एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ने कि भैया मैं इसके अकॉर्डिंग कैलकुलेशन करना है, तो ये इसके अंदर तो आएगा नहीं। तो यानी गुडविल, पेटेंट, कॉपीराइट, फॉर्मूला, जितने भी पार्ट्स थे इंटेंजिबल एसेट्स, उसका, उसके ऊपर depriciation नहीं लगेगा, पहली बात, ठीक है ना। सर टेंजिबल के अंदर, सर बिल्कुल टेंजिबल वाले पार्ट पे depriciation लगने वाला है। टेंजिबल वाले पार्ट में क्या क्या आ जाता है सर? मशीनरी, और वो भी फिक्स एसेट्स। नंबर दो फर्नीचर, नंबर तीन मोटर कार, नंबर चार बिल्डिंग। मैंने यहाँ बिल्डिंग लिखा, लैंड एंड बिल्डिंग नहीं लिखा। तो बोला गया भैया इसके अंदर भी आप उसी के ऊपर depriciation लगाना जिसकी लाइफ जो है वो फाइनेट हो, यानी लाइफ ढूंढना जरूरी है। लाइफ क्या होना चाहिए? फाइनेट होना चाहिए। लाइफ फाइनेट से मतलब क्या है, आप अंदाजा लगा सको। मान लेते हैं कि हम कोई भी एक एसी खरीदते हैं तो बोलते हैं भाई आठ दस दस साल चल जाएगा, फोन खरीदते हो दो तीन साल चल जाएगा, तो एक अंदाजा तो लगाते हो ना उसका लाइफ का। तो ऐसे एसेट्स जिसका आप लाइफ का अंदाजा लगा लेते हो वो फिक्स है और इंटेंजिबल नहीं है, उसके ऊपर depriciation चार्ज होगा। लेकिन लैंड, लैंड की एक बात करें तो बताओ इसकी लाइफ का अंदाजा कोई लगा सकता है कि लैंड के? तो नहीं लगा सकता। तो सारे के सारे टेंजिबल फिक्स एसेट्स पे लगेंगे, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट किसके ऊपर नहीं लगेगा सर? एक्सेप्ट लैंड के ऊपर depriciation नहीं लगने वाला, लैंड के ऊपर depriciation लगना ही नहीं है सर। तो ये सारा का सारा पॉइंट हमारा कवर होता है किसके अंदर? depriciation. सबसे पहले तो ये पता कर ले कि लगेगा किस पे, लगेगा किस पे सर? फिक्स एसेट्स पे लगेगा। कौन सा होना चाहिए? टेंजिबल होना चाहिए। टेंजिबल के अंदर भी उसकी लाइफ क्या होनी चाहिए जिसे डिटरमाइन किया जा सकता है अंदाजे से कि उसकी लाइफ ये होने वाली है। तो ये है हमारा फिक्स एसेट्स, टेंजिबल और इंटेंजिबल, जिसके ऊपर डेप लगाएँगे। थ्योरी के पार्ट में थोड़ा सा पूछा जा सकता है। अब सर depriciation लगाने के लिए किस एसेट्स पे लगाएँगे ये तो पता चल गया, लेकिन यहाँ depriciation लगाने के भी ना मेथड हैं।
depriciation लगाने के सर मेथड होते हैं, हालांकि बहुत सारे मेथड है, लेकिन लॉ मेकर कहता है कि भैया दो ही मेथड सबसे ज्यादा पॉपुलर है जो लोग बाग लगाएंगे और उसी के ऊपर फोकस रहिए आप। यानी सर depriciation लगाने के दो मेथड है, कौन कौन से मेथड है सर? एक है एसएलएम, एक है डब्ल्यूडीवी। एक है एसएलएम और एक है डब्ल्यूडीवी। सर नाम आपने ना पहले सुन रखा है ये सब, ऐसा नहीं है कि आपके लिए नया नाम है कोई और नई चीजें हैं कोई। अब एसएलएम के काफी सारे नाम हैं। मैंने कहा एसएलएम जिसको हम बोल देते हैं किस नाम से sir? Straight, straight line method. दूसरा इसका नाम रखते हैं फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड। तीसरा नाम रख देते हैं sir original cost, cost method. तो ना एक ही का ये इतने सारे नाम है, इनमें फर्क क्या रहता है वो भी देखेंगे हम, इनमें फर्क क्या रहता है वो भी देख लेंगे। अगले की हम बात करते हैं तो एक इसका एक और मेथड नंबर टू है जिसको हम बोलते हैं return down, return down value method, return down value method. एक मिनट मैं ना दोबारा रीस्टार्ट कर देता हूँ, कुछ दिक्कत आ रही है, मैं इसको सेव कर देता हूँ फाइल को पहले, फिर रीस्टार्ट मारते हैं। दो मिनट दीजिए। depriciation और ये है, यहीं सेव कर देते हैं depriciation. मुझे एक बार सिस्टम रीस्टार्ट करना पड़ेगा क्योंकि लैग हो रहा है थोड़ा लिखने में। स्पेस तो नहीं फुल हो गया, देख लेते हैं। हाँ, सी डिस्क में उन्नीस जीबी है और ये खाली है, स्पेस तो खाली है। दो मिनट दीजिएगा, मैं दोबारा से रीस्टार्ट मारता हूँ। जितने बच्चे भी लेट ज्वाइन हुए हैं, पहला चैप्टर है, कोई दिक्कत नहीं, बस दो मिनट रुकिए।
चलिए अब ठीक काम कर रहा है ये। सर क्या नाम था, रिटर्न डाउन, रिटर्न डाउन, कहानी तो वहीं घूम फिर के आ गई। Value method number one. Number two, एक और नाम है इसका डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड, बैलेंस मेथड। तीसरा है reducing method, reducing cost method, चलिए, आपके ना दो मेथड्स हैं। पहले वाला जो मेथड है ना, ये सबसे ज्यादा पॉपुलर किस नाम से है पता है? ये सबसे ज्यादा पॉपुलर है एसएलएम। और जो दूसरे वाला मेथड है ना, ये किस नाम से पॉपुलर है? डब्ल्यूडीबी। तो आपने इतने सारे नाम पहले ग्यारहवीं क्लास में भी सुन रखा है कि डब्ल्यूडीबी क्या है, एसएलएम क्या है। अब बेसिकली इन दोनों में फर्क क्या है, एसएलएम में क्या फर्क है, डब्ल्यूडीबी में। वैसे तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया है, फिर भी मैं स्टार्टिंग से बता देता हूं। सपोज करो मैंने एक एसेट्स एक जनवरी 2020 में खरीदा और एक लाख का खरीदा। सेम मैं इस जगह पे जाता हूं और इसमें भी एक जनवरी 2020 में मैं खरीद रहा हूं और सेम खरीद रहा हूं सर एक लाख का। दोनों को मैं दोनों एक ही क्वेश्चन को एक ही अमाउंट को एक ही डेट के हिसाब से दोनों मेथड से करके दिखाऊंगा, डिफरेंशिएट आपको क्लियरली पता चल जाएगा। रेट ऑफ depriciation दस परसेंट दे रखा है, रेट मैंने दे दिया सर दस परसेंट। सर दस परसेंट से देखा जाए तो पहले साल का depriciation साल के अंत में लगेगा जो कि इकतीस बारह है, और दस परसेंट के हिसाब से देखा जाए तो सर दस हजार लगेगा। कैसे लगा सर दस हजार? एक लाख रुपया पे दस प्रतिशत, यानी माइनस करके बचा सर कितना, नब्बे हजार। ये तारीख है एक एक दो हजार इक्कीस, फिर से depriciation लगेगा इकतीस बारह दो हजार, इकतीस बारह दो हजार इक्कीस। फिर से depriciation लगने वाला है सर दस हजार। कैसे लगा सर? इसी एक लाख के ऊपर फिर से हमने कैलकुलेट किया दस परसेंट, अब बचा सर हमारा अस्सी हजार। डेट आया एक एक दो हजार बाईस, फिर से depriciation लगेगा इकतीस बारह दो हजार बाईस को। सर इसका मतलब depriciation साल के एंड में लगता है? जी हाँ, depriciation हमेशा साल के एंड में लगाना है आपने। ये आया नब्बे हजार, सॉरी ये आएगा आपका सत्तर हजार, सत्तर हजार रुपये आ गया। सेम ये सर दस हजार फिर कैसे निकाला आपने? सर मैंने दस हजार जो निकाला ना वो अगेन एक लाख के ऊपर सीधा दस परसेंट निकाला, ठीक है।
ये एक लाख पे मैंने दस परसेंट निकाला है। दूसरी साइड आ जाइए सर, दूसरी साइड अगर ये वाला मेथड होगा तो फिर से depriciation कब लगेगा, इकतीस बारह दो हजार बीस। सर दस परसेंट के मतलब सर दस हजार लगेगा। सर दस हजार कैसे आया, एक लाख रुपए के ऊपर सीधा दस परसेंट, बचे कितने, नब्बे हजार। तारीख है एक एक दो हजार इक्कीस, फिर से इकतीस बारह दो हजार इक्कीस। अब जो depriciation लगेगा सर कितना लगने वाला है, नौ हजार। सर कैसे आया, जो ये वाला बैलेंस निकल के आया था ना इसके ऊपर अब हमने लगाया दस परसेंट, तो फर्क आपको दूसरे पहले साल में तो कोई फर्क दिखेगा ही नहीं आपको कभी भी। फर्क कहां से दिखेगा आपको, दूसरे साल के अंदर। अब बचा मेरा कितना, एटी वन थाउजेंड। इसके बाद एक एक दो हजार बाईस और इकतीस बारह दो हजार बाईस को फिर से डेप लगेगा eighty one hundred, that is आपका सेवेंटी टू नाइन हंड्रेड बचेगा। सर ये कैसे आया सर, ये इक्यासी हजार के ऊपर आएगा सीधा टेन परसेंट। तो दोनों में सबसे पहले मेजरली आप डिफरेंस देख लो क्या डिफरेंस है। अगर मैं दोनों की बात करूं तो आप पहले एक बार ध्यान से इसके डिफरेंसेस को देखो क्या डिफरेंस है। यहां पे भी आपके सामने मैंने एक सवाल करा हुआ है और यहां पे भी मैंने आपके सामने एक सवाल किया हुआ है। तो सर दोनों में क्या डिफरेंसेस है ये देख लीजिए एक बार पहले आप, दोनों में क्या डिफरेंस है। यहां पे हर बार इसी वैल्यू के ऊपर depriciation लगा है सर, हर बार इसी वैल्यू के ऊपर depriciation लगता गया लगता गया लगता गया। यहां पे हर बार इस वैल्यू पे depriciation लगा है कि जो बचा है ना बैलेंस उसके ऊपर लगा है। अब इसके नामकरण की बात कर लेते हैं कि किस तरीके से इसका नाम पड़ा हुआ है। पहला मेथड कहता है सर स्ट्रेट लाइन मेथड। अब स्ट्रेट लाइन मेथड के लिए अगर मैं आपके सामने एक ग्राफ बना के दिखाऊं ना, अगर मैं आपके लिए ग्राफ बनाता हूं, मान लो ये ग्राफ है, इसको कर देते हैं हम ग्रीन, नीचे रख देते हैं हम ईयर, ऊपर रख देते हैं हम depriciation, ठीक है। ईयर वन, ईयर टू और ईयर थ्री। पहले साल में depriciation मैं यहां पर रख देता हूं दस हजार, फिर यहां आएगा बीस हजार, फिर यहां रख दिया सपोज तीस हजार, मैंने depriciation रखा इस लाइन में। पहले साल का depriciation देखोगे तो कहां प्लॉट होगा, दूसरे साल, तीसरे साल, तो आप ध्यान से देखोगे ना तो ये एकदम स्ट्रेट लाइन तरीके से बन गया, इसलिए इसका नामकरण पड़ गया स्ट्रेट लाइन मेथड, ग्राफ के पॉइंट ऑफ व्यू से बताया। समझ में आ रहा है? अगला नाम है इसका fix instalment method. Mobile phone आपने अगर किस्त पे खरीदा हो तो किस्त पेमेंट किया होगा तो हर बार किस्तें समान जाती है आपकी। तो जब किस्तें समान हो, एक फिक्स अमाउंट हर बार कैलकुलेशन हो तो उससे बोलते थे फिक्स है भाई ये। तो एक तरीके से फिक्स इंस्टॉलमेंट मेथड नाम पड़ गया क्योंकि अमाउंट क्या है हमारा फिक्स है। अगला है original cost method. Original cost कहते हैं जितने का खरीदा है, इसको परचेज प्राइस को कहते हैं, यानी जितने का खरीदा है उस प्राइस को हम बोलते हैं ओरिजिनल कॉस्ट। तो हर बार देखो depriciation जो चार्ज हो रहा है ना, हर बार ओरिजिनल कॉस्ट पे चार्ज हो रहा है। यानी इस यहां पे भी depriciation एक लाख, ओरिजिनल कॉस्ट क्या है इस एसेट्स की एक लाख, यहां पे भी depriciation एक लाख पे, यहां पे भी depriciation एक लाख पे, यहां पे भी depriciation एक लाख पे, इसलिए इसका नाम पड़ गया ओरिजिनल कॉस्ट मेथड। अब इसका नाम देख लेते हैं, written down value method, diminishing balance method, reducing cost method. सबसे पहले तीसरा पढ़ते हैं, रिड्यूसिंग कॉस्ट। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, बड़ा जनरल सा सवाल है, आप जवाब दे देंगे वैसे तो, कि मुझे अगर मैं सवाल पूछूं, सर क्या सवाल, कि जो ये वाला मेथड है इसके अंदर टोटल डेप्ट कितना था, तो आप बोलोगे सर इस वाले मेथड में टोटल डेप्ट था दस हजार, दस हजार, तीन साल ही तो लगाया दस हजार, यानी यहां पे तीस हजार। और दूसरे वाला मेथड है यहां पे depriciation था दस हजार, नौ हजार एंड इक्यासी सौ, यानी आपका उन्नीस और आठ सत्ताईस हजार। सर कॉस्ट का मतलब होता है खर्चा, कॉस्ट का मतलब क्या होता है? मान लेते हैं एक प्रोडक्ट हम तीन साल में तैयार करते हैं, रॉ मटेरियल आता है हमारा एक लाख का, बाकी depriciation लग जाता है। तो एक लाख का रॉ मटेरियल यहां भी और यहां भी, इस वाले केस में depriciation तीस का लगेगा तो उसकी कीमत मेरे लिए हो जाएगी एक लाख तीस हजार। तो उस प्रोडक्ट की कॉस्ट कितनी हो जाएगी एक लाख, और यहां पे दूसरी साइड देखें तो उस कॉस्ट की कीमत कितनी हो जाएगी एक लाख सत्ताईस हजार एक सौ। तो हमारे कॉस्ट को रिड्यूस करता है ये मेथड, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया रिड्यूसिंग कॉस्ट मेथड। यानी ओवरऑल जो कॉस्ट है वो क्या हो रहा है हमारा, कम हो रहा है इस वाले मेथड के अंदर। ठीक है, पहला ये नाम पता चला। डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड, डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड का मतलब कि depriciation का जो बैलेंस है ना, डिमिनिशिंग का मतलब होता है कम होना, डिमिनिशिंग का बैलेंस मतलब होता है कम होना। तो हर बार जो depriciation लगेगा ना वो क्या होगा, हमारा वैल्यू कम होता जाएगा। यानी पहली बार depriciation कितना है, फिर कितना है, ये कंसिस्टेंटली आप देखोगे तो ये रिड्यूस होता जाएगा, डिमिनिशिंग होता रहेगा। तो इसलिए इसका नाम पड़ गया डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड। एक है रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड, यानी जो भी माइनस करने के बाद जो डाउन में वैल्यू आएगा उसके ऊपर डेप लगाना है, फिर माइनस करने के बाद जो डाउन में वैल्यू आएगा उस पर लगाना है। तो इसलिए पड़ गया रिटर्न डाउन वैल्यू, और इसको बड़े प्यार से डब्ल्यू डी बी भी बोलते हैं, और इसको क्या बोलते हैं, एस एल एम भी बोला जाता है। अगर मैं डिफरेंस की बात करूं, दोनों में डिफरेंस पूछा जाता है हमारे एग्जाम में कि बताइए दोनों एस एल एम और डब्ल्यू डी बी में क्या डिफरेंस है। कई बार एग्जाम में सवाल पूछा गया है ये क्या डिफरेंस है। तो पहले सबसे पहले तो मैं यहां पे डिफरेंस बता दूं। यहां पे जो टोटल कॉस्ट है वो ज्यादा होगी और यहां पे टोटल कॉस्ट क्या होगी, कम। दूसरा, यहां पे depriciation एक फिक्स होगा और यहां पे depriciation चेंज होता जाएगा। तीसरा मैं बात करूं, इसमें एसेट्स की वैल्यू एक ना एक दिन जीरो हो जाएगा, क्योंकि मैं दस सात बार और लगा दूं ना इस पे depriciation तो वैल्यू कितनी हो जाएगी, लेकिन ये वैल्यू कभी जीरो, देखो आपके तीन चौथा डिफरेंस हो गया। और इसका डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा ग्राफ, और अगर इसका मैं ग्राफ बनाऊं ना तो इसका ग्राफ कुछ स्लोप स्लोप इस तरीके से होगा, जैसे डिमांड वगैरह में किया होगा कि पहले ज्यादा था फिर घट गया घट गया घट गया, तो एक ग्राफ भी आप बना के डिफरेंस बता सकते हो। इसमें depriciation हमेशा ओरिजिनल कॉस्ट पे लगाया जाता है, यानी जिस परचेज पर करा था उसी पे हर बार डेप लगेगा। इसमें जो बैलेंस बचता है उसके ऊपर depriciation लगाया जाता है। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो इसी तरीके से आप डिफ्रेंशिएट, मैंने जैसे पांच छह बताया ना, मैं अभी थ्योरी पे अभी फोकस नहीं कर रहा इस चैप्टर के, पहले मैं इस चैप्टर का प्रैक्टिकल कर लूं, एक बार प्रैक्टिकल दिमाग में बैठ जाएगा तो थ्योरी बस मुझे रीडिंग करना होगा, मैं स्लाइड दिखा दूंगा तो आपको फटाफट से क्लियर हो जाएगा कि थ्योरी में क्या है। तो सबसे पहले दोनों मेथड्स के नाम और दोनों मेथड्स का कैलकुलेशन का तरीका आपको समझ में आ गया। अगर इसमें कोई डाउट है तो बता दीजिए। सर रिड्यूसिंग कॉस्ट मेथड फिर से एक्सप्लेन कर दीजिए। रिड्यूसिंग कॉस्ट मेथड के अंदर क्या था कि आपका जो कॉस्ट है, टोटल कॉस्ट की मैं बात कर रहा था कि मान लेते हैं एक प्रोडक्ट, आप कोई भी सामान बनाते हो, समझ समझो जैसे कि मान लो कि मैं एक ना कोई भी सामान बना रहा हूं, एक प्रोडक्ट बना रहा हूं, तो इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए ना दो चीजें होगा, एक रॉ मटेरियल का खर्चा होगा और एक जो फैक्ट्री के अंदर कॉस्ट लगेगा वो खर्चा होगा। तो सर इसका रॉ मटेरियल का खर्चा मैंने बोला एक लाख है और कॉस्ट मेरा depriciation है बस। तो अगर ये वाला मेथड फॉलो करूंगा तो तीन साल में बन के तैयार होगा, एक लाख तो रॉ मटेरियल लग गया, तीस हजार ये लग गया, तो टोटल कॉस्ट कितनी होगी, एक लाख। लेकिन अगर ये वाला मेथड फॉलो करूंगा तो एक लाख का तो रॉ मटेरियल है ही यार, यहाँ पे depriciation कितना लग जाएगा, सत्ताईस हजार सौ। तो यहाँ पे टोटल कॉस्ट एक लाख सत्ताईस हजार। तो अगर देखा जाए इस वाले मेथड के अंदर हमारा कॉस्ट कम आ रहा है, इसलिए इसका नाम पड़ गया रिड्यूसिंग कॉस्ट मेथड। बताइए क्लियर है? यहां तक क्लियर सभी को? कोई दिक्कत इसमें? अब आगे चलते हैं, हम एक एक करके दोनों मेथड को पहले समझेंगे अकाउंटिंग कैसे की जाए। पहले मेथड के लिए क्या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट है, फिर दूसरे, हमें पता तो चल ही गया। अब पहले मेथड के लिए हम अकाउंटिंग देखेंगे कैसे करें। तो सर पहला मेथड हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, दैट इज एसएलएम। और एसएलएम अब मुझे दोबारा जो है शॉर्ट फॉर्म यूज करूंगा तो आपको क्लियर होना चाहिए सर एसएलएम कौन से मेथड की बात की जा रही है। तो अगर मैं एसएलएम की बात करता हूं तो बड़ी सीधी सी बात है, यहां पे आपको दो तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हालांकि तीन तरीके से, लेकिन मैं अभी दो की बात करूंगा। सर दो तरीके से कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं? आपसे पूछा जा सकता है, अल्टीमेटली आपको depriciation ही निकालना है, तो आपको when rate of depreciation is given, जब रेट ऑफ depriciation गिवन होगा, सर रेट ऑफ depriciation क्या होता है? रेट ऑफ depriciation, जैसे कि मैंने पिछले वाले सवाल में आपने देखा कि दस परसेंट निकाला और आपने हर बार आसानी से परसेंटेज निकाल लिया। अब यहां पे मैं एक लाख की जगह पे आपको पचास लाख भी दूं या पांच लाख भी दूं या दो लाख भी दूं तो आप आराम से depriciation का अमाउंट निकाल सकते हो परसेंटेज से। तो अगर रेट गिवन है तो समस्या नहीं है। प्रॉब्लम पता है कब है? When rate of depreciation not given. Problem यहां क्रिएट होता है जब एग्जामिनर आपको रेट ऑफ depriciation देता ही नहीं। तो जब आपको एग्जामिनर रेट ऑफ depriciation नहीं दे रहा तो क्या करेंगे? एग्जामिनर आपको रेट ऑफ depriciation दे ही नहीं रहा, तो ऐसे सिचुएशन में क्या करेंगे? यहां पे रेट ऑफ depriciation दे रखा हो तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसे पीछे सोल्यूशन किया था वैसे करेंगे। जब आपको रेट ऑफ depriciation नहीं देगा तो आपको depriciation निकालने का एक फॉर्मूला होता है। क्या होता है sir? Depreciation is equal to cost plus installation charge installation charge या फिर अदर एक्सपेंस Plus minus scrap minus scrap. Sir scrap को हम सैल्वेज वैल्यू भी बोलते हैं और रिड्यूसिंग वैल्यू भी बोल देते हैं कई बार। इन सभी को डिवाइड कर देंगे, इन सभी को डिवाइड किया जाएगा यूजफुल एस्टिमेटेड लाइफ से, यूजफुल एस्टिमेटेड लाइफ से, ठीक है ना। ये फॉर्मूला है। इससे हमें एक depriciation निकल के आएगा और वो depriciation जो होगा वो एनुअल होगा, एक महीने का नहीं, दो महीने का, छह महीने का नहीं, पूरे साल का। अब इसमें कंपोनेंट समझते हैं। सर पर कॉस्ट क्या है? कॉस्ट का मतलब क्या है सर? कॉस्ट का मतलब है यहाँ पे परचेज प्राइस, परचेज प्राइस। दूसरा देखते हैं सर यहाँ पे अदर एक्सपेंस क्या है या इंस्टॉलेशन चार्ज क्या है। Installation charge, sir installation charge जो होता है वो होता है एसेट्स को या फिर extra payment for ready to use, यानी आपको इस्तेमाल करने के लिए एक्स्ट्रा पेमेंट। जैसे एसी की बात करूं तो एसी का जो होता है ना, इंडोर तो लग गया, आउटडोर के लिए उसके लिए ना आ, एक तरीके का वहां देखा जाए तो आपको इंस्टॉल, जैसे कोई भी इंजीनियर आता है तो एसी लगाएगा, कुछ भी लगाएगा, तो उसको जो हम पेमेंट करेंगे, हमने एसी अगर एक लाख रुपए का खरीदा है और इंजीनियर को मैंने पंद्रह सौ रुपये का पेमेंट किया है तो वो हो जाएगा इंस्टॉलेशन चार्ज, तो वो भी हमारा कॉस्ट का ही पार्ट माना जाएगा। सर अदर एक्सपेंस में क्या हो सकता है? जब हम कोई एसेट्स खरीदते हैं ना तो हम कई बार इंश्योरेंस करवा लेते हैं, प्लस कैरेज हो सकता है, प्लस जो भी खर्चा हो रहा है उस एसेट से रिलेटेड, या आपका इंपोर्ट ड्यूटी हो सकता है, या सर फिर कमीशन हो सकता है जिसको आपने पेड किया हो खरीदते टाइम पे। Sir scrap value, scrap value का मतलब होता है जैसे कोई भी एसेट्स होता है, मान लेते हैं एक मैंने एसी खरीदा तो दस साल लाइफ है, दस साल के बाद तो खराब ही हो गया। जब खराब हो गया तो उसको हम स्क्रैप में बेचेंगे। जब कभी भी खराब होगा उसे स्क्रैप में बेचा जाएगा, और जब कभी भी उसे स्क्रैप में बेचा जाएगा तो कुछ वैल्यू हमें मिलेगा, उसको क्या बोलेंगे, स्क्रैप वैल्यू। यानी कोई भी कबाड़ में बेच देना एसेट्स को, फाइनली लास्ट में कबाड़ में बेच देना, जिसको क्या बोलेंगे हम, स्क्रैप वैल्यू या फिर सेल्वेज वैल्यू। तो सर ये क्या होता है स्क्रैप वैल्यू या सेल्वेज वैल्यू? तो ये होता है हमारा स्क्रैप वैल्यू, ये होता है amount receive at the end of end of its life, at the end of its life, यानी उस एसेट्स के लाइफ के खत्म होने के बाद जो वैल्यू मिलेगा उसे बोला जाएगा। दोबारा लिख देते हैं, amount receive at the end of its life. Sir estimated useful life क्या होता है? वो लाइफ जो कि आपने अंदाजा लगाया है कि भैया इतने तो हमें चलेगा ये मशीनरी, तो वो हमेशा एस्टिमेटेड होता है, इसलिए हमने बोला एस्टिमेटेड नाम रखा है, कभी पक्का नहीं होता। आपने सोचा आपका मोबाइल फोन तीन साल चलेगा, हो सकता है पांच साल चले, हो सकता है दस दिन में ही खराब हो जाए। तो एस्टिमेटेड एक लाइफ लगाया जाता है बस। तो इसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, depriciation का अमाउंट निकाल सकते हैं। सर इसके लिए एक एग्जाम्पल देखिए, इसके लिए एक एग्जाम्पल लीजिए। मान लेते हैं कि हमने एक एग्जाम्पल में लेते हैं कि मैंने एक मशीनरी खरीदा, that is rupees one lakh, installation करवाया दैट इज ट्वेंटी थाउजेंड। एक ना वर्ड और होता है, मैं लिखते लिखते बीच में बोल रहा हूं, इरेक्शन। इरेक्शन, इरेक्शन क्या होता है, उस एसेट्स के जहां पे रखते हैं वहां के लिए स्पेस को बनाना, उसे क्या बोलते हैं, इरेक्शन बोलते हैं। मशीनरी के लिए मैं आपको दिखा भी देता हूं, आपको पता चल जाए, नाम परेशान करेगा नहीं तो।
इरेक्शन आप देख रहे हैं ये बड़ी बड़ी मशीनें होती हैं। तो इरेक्शन का मतलब जो इसका स्ट्रक्चर बनाया जाता है ना, ऊपर शेड वगैरह डाला, ये सब करा, यानी सिर्फ उस मशीनरी के, आप देख रहे हैं यहाँ पे इसी मशीनरी के लिए प्रॉपर ये काम चल रहा है, यहाँ पे इसी मशीनरी, मतलब कुछ ऐसे एसेट्स होते हैं ना उसके लिए अलग से प्रॉपर रूम, जैसे जनरेटर है, बड़े बड़े देखे होंगे, तो ऐसा नहीं कि आपके बड़े वाले जनरेटर उसके लिए अलग से स्पेस, अलग से रूम, अलग से घर भी बनाते हैं, जनरेटर रूम भी आपने सुना होगा। तो दैट्स रूम क्या है हमारा, इरेक्शन है वो, तो वो भी एसेट्स का पार्ट ही माना जाता है और उसे एसेट्स में जोड़ देते हैं। तो ये सारा का सारा जो दिखाया जा रहा है ये मशीनरी के लिए, तो ये किसका पार्ट था सर, इरेक्शन। कई बार सवाल में आएगा इरेक्शन तो उसी के अंदर ऐड हो जाएगा, हालाँकि मैं इसी में लिख देता हूँ इरेक्शन तीस हजार, कमीशन पेड बीस हजार, स्क्रैप, स्क्रैप वैल्यू पचास हजार, यूजफुल लाइफ सर टेन ईयर। ये सवाल है और आपसे बोला गया कैलकुलेट depriciation, कैलकुलेट depriciation, आपको depriciation निकाल करके बताना है, बड़ी सीधी सी बात है। चलिए आइए कैलकुलेट depriciation की बात करें तो कैसे निकालेंगे depriciation, इसी के साइड में कर लेते हैं। Depreciation is equal to, सबसे पहले कॉस्ट लेंगे फॉर्मूले के हिसाब से, तो कॉस्ट क्या है हमारी मशीनरी की, एक लाख, इसके अंदर प्लस कर देंगे सर, क्या प्लस करने वाले हैं इसमें हम, इरेक्शन, इंस्टॉलेशन जो भी है, तो मैं इकट्ठा ही जोड़ देता हूं, ये भी प्लस करने वाले हैं, ये भी प्लस करने वाले हैं और कमीशन भी प्लस करने वाले हैं। तो तीस और बीस पचास और बीस सत्तर, शायद इधर कुछ दिक्कत आ रही है, सत्तर, ठीक है ना। इसके बाद minus scrap value, sir scrap value Divided by divided by useful life. Useful life कितनी है? दस है। तो आप इसको टोटल करेंगे तो एक लाख सत्तर हजार पचास माइनस करेंगे एक लाख बीस हजार, और एक लाख बीस हजार में से फिर दस से डिवाइड करेंगे तो दैट इज बारह हजार। बारह हजार, ठीक है। तो ये था हमारा एक depriciation निकालने का तरीका। क्लियर है? यहां तक देखिए पहले, कोई दिक्कत यहां तक समझ में आ रहा है? यानी जब आपको रेट नहीं गिवन होगा तो आपको इस प्रोसेस से जाना पड़ेगा कि कैसे करें, ठीक है। अब अगर रेट गिवन होगा तो नॉर्मली निकाल लेंगे। depriciation जब कभी भी लगता है तो हमारे एसेट्स की वैल्यू में कमी आ जाती है, ठीक है ना। तो depriciation लगाने की जर्नल एंट्री यहां पे मैं कर देता हूं जर्नल। सबसे पहले नंबर एंट्री बात करें depriciation लगाने की जर्नल, तो लगेगा हमारा depreciation account debit to machinery, to machinery. Sir being क्या लिखोगे? Being depreciation charge on machinery. सिर्फ यहीं तक खत्म नहीं होगा, एक और एंट्री हम करते हैं जब पी एंड एल में ट्रांसफर करते हैं, तो एंट्री होता है हमारा profit and loss account debit to depreciation. ये है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करने की एंट्री। सर अमाउंट क्या आएगा यहाँ पे? अमाउंट आएगा जो भी अमाउंट है व्हाटएवर, मान लेते हैं दस हजार। ये हमारे दो एंट्री हो जाती है। यानी depriciation लगाने की बात करें तो यहाँ पे क्या है कि एक तो हम depriciation जब लगाएंगे तो depriciation डेबिट होगा क्योंकि खर्चा है और एसेट्स कम हो रहा है इसलिए क्रेडिट हो गया। समझ में आ रहा है? दूस, <coughs> दूसरा depriciation पी एंड एल में भी दिखाते हैं, आपने देखा होगा जब हम क्वेश्चन कर रहे थे तो, तो P and L account debit हो जाता है, डेबिट साइड में जाता है और टू depriciation. ये ओवरऑल हमारा एंट्री बनता है किसका? depriciation चार्ज करने का। कई बार एग्जामिनर पूरे सवाल में कह सकता है आपको कि आप पास नेसेसरी जर्नल एंट्री, तो जर्नल एंट्री भी करने के लिए प्रिपेयर रहना है कि किस तरीके से किया जाएगा। पहले यहां तक देखिए, कोई दिक्कत है तो बताइए, फटाफट से इसको नोट कर लीजिए एक बार आप। फिर मैं नोटिंग के लिए प्रॉपर टाइमिंग दे रहा हूं आपको, नोटिंग करिए यहां तक फटाफट।